Hello everyone, again welcome back to my channel Mrs Bhatia vlogs. कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आप लोगों की ब्लेसिंग से मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो आप सोच रहे होंगे कि मैं इतना रेडी शेडी होकर कहाँ जा रही हूँ। तो आज है तीस जनवरी और आज है मेरे हस्बैंड का हैप्पी वाला बर्थडे। तो हम लोग मंदिर भी जा रहे हैं और गुरुद्वारे भी जा रहे हैं। तो सुबह सुबह का सारा काम सब फटाफट सब कुछ निपटा कर आज इतनी जल्दी उठी थी, इतना सारा काम निपटाया और घर में पूजा पाठ करके सब कुछ अच्छे से फिर रेडी हो गई हूँ। घर को पूरा समेट भी दिया है ताकि खलारा ना फैले। और अभी हम लोग फ़िलहाल जा रहे हैं मंदिर के लिए। और ये वाली चूड़ियाँ मैंने डाल ली है, ये जो मैं कलकत्ता से लेकर आई थी, आपको मैंने दिखाया भी था व्लॉग में। और ये वाला मंगलसूत्र कितना प्यारा लग रहा है देखो। तो मैं आपको बैक कैमरे से अपना फुल लुक दिखाती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, ये मेरा शरारा टाइप है, मतलब बहुत घेर वाला अम्ब्रेला कट प्लाजो इसको बोलते हैं। तो ये इस तरीके का है और ये सिलवाया गया सूट है। ये सूट ना बहुत पहले का है, मेरी शादी के टाइम का है। तो ये बहुत टाइट हो गया था, इसे मैंने फिर हल्का सा लूज़ करवाया है। और ये इसका दुपट्टा है, बहुत ही प्यारा लुक आता है इसका। और ये ऑफ क्रीम कलर का दुपट्टा है, जैसा कि आप देख रहे होंगे, शायद कैमरे में वाइट दिख रहा हो। तो बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा इसका कलर कॉम्बिनेशन है और सूट की सिलाई भी बहुत अच्छी है, इसकी फ़िटिंग वगैरह बहुत अच्छी है। तो मैं कैसी लग रही हूँ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरा मेकअप भी हल्का फुल्का ही मैंने किया, ज़्यादा कुछ नहीं किया है। तो ये भी कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर बताना। तो चलो चलते हैं। अब हस्बैंड मेरे गए हैं पार्किंग से गाड़ी वगैरह निकालने के लिए। तो चलो आप भी बने रहो मेरे ब्लॉग में।
तो फाइनली हम लोग यहाँ निकल गए थे मंदिर जाने के लिए। तो हमने सोचा कि पहले गुरुद्वारा पड़ेगा, पहले गुरुद्वारे हो आते हैं, लेकिन मिठाई के चक्कर में ना कहीं मिठाई की शॉप ही नहीं मिल रही थी। तो हम लोग फाइनली मंदिर की तरफ पहुँच गए। तो ये देखो, ये है हमारा रांची का संकट मोचन मंदिर, बजरंगबली का, हनुमान जी का मंदिर है, बहुत ही बड़ा। और आप देख सकते हैं यहाँ पूरी मार्केट लगी हुई है। इधर मतलब इतनी अच्छी मार्केट लगती है ना कि मैं क्या ही बोलूँ, मतलब इधर हर एक सामान, हर एक चीज़ें बहुत अच्छी रेट पे मिल जाती है। और इधर हम मेरा ज़्यादा नहीं हो आना हो पाता है, मेरे हस्बैंड तो कंटिन्यू आते जाते रहते हैं। तो आज के दिन भीड़ भी देखो कितनी है। आज के दिन क्या यहाँ पे ट्रैफिक तो हमेशा रहती है, लेकिन मंगलवार है तो आज ज़्यादा ही भीड़ होगी मंदिर में। तो मंगलवार था, इसी वजह से आज हम लोग यहाँ पे बजरंगबली जी के मंदिर जा रहे थे, और वरना हमने यहाँ पे मेन रोड में श्री राम मंदिर भी सोचा हुआ था। तो कोई नहीं, सभी जगह एक ही हैं। तो यहाँ पे अभी सबसे पहले हमने पार्किंग में अपनी गाड़ी लगाई और यहाँ पे मंदिर के बाहर ही हमें मिठाई मिली फाइनली। कहीं पे भी मिठाई शॉप हम लोग इतनी दूर आ गए ढूंढते ढूंढते, तो मंदिर के बाहर ही मिठाइयाँ मिली। तो हमने ये बेसन के लड्डू करवा लिए, दो जगह करवाए, एक मंदिर के लिए, एक गुरुद्वारे के लिए। तो यहाँ देखो फाइनली मैं मंदिर में आ गई, लाइन में लगी हूँ। यहाँ लेडीज़ की लाइन इस साइड है जहाँ पे मैं खड़ी हूँ। यहाँ पे थाली मैंने ले ली है और अच्छी खासी भीड़ थी।
जेंट्स की लाइन तो और भी ज़्यादा लंबी थी, मेरे हस्बैंड बहुत पीछे ही खड़े थे। तो यहाँ पे फटाफट सबकी बारी बारी से पूजा हुई जाती थी, पंडित जी पूजा करके दे रहे थे। और यहाँ पे देखो बहुत ज़्यादा भीड़ थी और मेरे साथ साथ आप लोग भी दर्शन कर लो हनुमान महाप्रभु के। बहुत ही अच्छा लग रहा था यहाँ पे देखो, फिर मैंने भी जो माला ली इसी तरीके से उनको पहनाया गया और बहुत ही अच्छा लग रहा था, बहुत ही विशाल विग्रह था उनका। और यहाँ पे एक दो फ़ोटोज़ भी मैंने क्लिक करवाई मेरे हस्बैंड से और उसके बाद फिर हम लोग निकल गए बाहर जाने के लिए गुरुद्वारे जाने के लिए। तो यहाँ पे बाहर भी इतनी ज़्यादा भीड़ थी ना तो ये है मंदिर से कुछ बाहर का लुक मंदिर का। तो अभी कुछ कुछ थोड़ा काम हो रहा है मंदिर में, इसीलिए अभी इस तरीके से बाँस वगैरह लगा हुआ है। तो धूप भी अच्छी खासी थी, इसीलिए मैं ना स्वेटर शॉल कुछ भी लेकर आई नहीं। मैंने बोला कि यार आज तो उतनी ठंड लग भी नहीं रही है तो इसलिए मैंने नहीं लिया और धूप की वजह से थोड़ी गर्मी सी लगने भी लग गई थी। तो मेरे हस्बैंड भी इसलिए जैकेट वगैरह कुछ नहीं पहन कर आए, वो उन्होंने बस इनर पहना हुआ था अपना, मैंने तो बस कॉटन का सूट ही डाला हुआ था। फिर हम लोग सीधे पहुँच गए यहाँ पे गुरुद्वारे, यहाँ पे जूते चप्पल उतारा और यहाँ पे ये वाला आ, मुझे बहुत अच्छा लगता है ऐसे पैर धोना, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो उसके बाद पैर धोकर हम लोग फिर यहाँ पे हाथ धोए। देखो मैंने कैमरा कैसे पकड़ा हुआ है, मिरर में आपको दिख रहा है। तो पहले एक हाथ धोती हूँ, फिर दूसरे हाथ से कैमरा पकड़ के दूसरे हाथों को धोती हूँ। और सर पे मैंने चुन्नी वगैरह ले ली है तो यहाँ तो बिना चुन्नी के आप जा ही नहीं सकते हो। वैसे तो कह, कहा जाता है कि सुहागन को तो नंगे सिर पूजा करनी ही नहीं चाहिए, कहीं भी जाओ आप। तो फिर यहाँ पे फाइनली हाथ पैर धोकर हम लोग अब जा रहे हैं अंदर की तरफ। तो बाहर से कुछ इस तरीके का नज़ारा है यहाँ पे, ये मेन रोड का ही गुरुद्वारा है हमारे यहाँ का। तो यहाँ यहाँ तो पूरी खाली ही थी और अक्सर संडे को ज़्यादा भीड़ होती है। तो हम लोग भी ना हर संडे संडे आया करते थे, लेकिन अभी बहुत दिनों से संडे संडे नहीं आ पा रहे हैं। तो यहाँ पे मेरे साथ साथ आप लोग भी बाबा जी के दर्शन कर लो। और यहाँ पे हमने मत्था टेका थोड़ा सा, कुछ देर बैठे, थोड़ा सा वहाँ पे प्रसाद वगैरह लिया और एक दो फ़ोटोज़ क्लिक करवाई। उसके बाद फाइनली हम लोग निकल गए। हमें लग गई थी बहुत ज़ोरों की भूख, शायद एक सवा एक बज गए थे। तो हमने यहाँ खाई इडली। उसके बाद डोसा जब तक बन रहा था तब तक हमने इडली खा ली, तो फिर डोसा भी खाया। उसके बाद चाय तो भाई कंपलसरी है, वो भी कुल्हड़ वाली। तो मैं तो कहीं भी कुल्हड़ वाली चाय देखती हूँ तो मैं बिल्कुल भी स्किप नहीं करती हूँ। तो यहाँ पे देखो अब मैं फटाफट चाय पी ले रही हूँ और मेरी ये चूड़ियाँ कितनी प्यारी लग रही है ना। अभी मैं वीडियो जब एडिट कर रही हूँ तब देख रही हूँ, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। उसके बाद फाइनली हम लोग निकल गए घर की तरफ, क्योंकि आज हमारे मम्मी पापा भी आने वाले थे, मतलब मेरे इन लॉज आने वाले थे हमारे घर। तो हमें बहुत जल्दी थी घर जाने की। तो रास्ते में ना हमें गैस एजेंसी भी जाना था, तो हमें वहाँ पे इसलिए जाना था क्योंकि हमने जमशेदपुर से अपना गैस वगैरह ट्रांसफ़र करवाया था, तो हमें यहाँ रांची में रिसीव्ड करना है, तो इसीलिए।
उसके लिए मम्मी पापा ने वहाँ से ट्रांसफ़र करवा दिया था और हमें यहाँ से कब रिसीव होगा हम वो पता करने के लिए गए थे। तो वहाँ पे ये आ, मैडम जो रिसेप्शनिस्ट होती हैं वो बैठी हुई थी तो उन्होंने बताया कि पहले वहाँ का प्रोसेस हो जाए फिर यहाँ से आपको ईज़िली रिसीव हो जाएगा। तो वो सब पता करने के बाद हम लोग निकल गए फाइनली अब घर की तरफ़। ये हमारा घर का बड़ा तालाब जहाँ मैं छठ पूजा में आई थी।
तो जी मैं आ गई हूँ फाइनली घर वापस और अब जा रही हूँ कपड़े वगैरह चेंज करूँगी। तो सोचा कि चलो एक दो रील्स भी बना लेते हो जब रेडी हुई हूँ तो। तो अभी बज गए हैं डेढ़ और काफ़ी टाइम लग गया हमें क्योंकि आज ना मंगलवार है और ज़ाहिर सी बात है कि मंगलवार के दिन बजरंगबली के मंदिर में तो इतनी भीड़ होती है कि आपको पता ही है हर जगह और आपने देखी भी कि इतनी भीड़ थी। तो हर जगह पूजा वगैरह करते करते हमें टाइम भी लग गया, फिर वही सब नाश्ता वगैरह करने में भी टाइम लग गया। तो देखो अभी मैं आपको टाइम भी दिखा देती हूँ। बिल्कुल पक्का डेढ़ बज रहा है, फ्रंट मिरर से उल्टा दिखता है, फ्रंट कैमरे से उल्टा दिखता है ना। तो अब मैं जा रही हूँ, एक दो रील्स बनाऊँगी, कपड़े चेंज करूँगी, उसके बाद मुझे लंच भी बनाना है। तो लंच में मैं ना छोले वगैरह बॉईल करके गई थी, तो मुझे आज मटर पुलाव और छोले बनाने हैं। तो यहाँ पे देखो छोले मेरे बॉईल हो चुके हैं अब, और यहाँ पे अभी मैं आते टाइम दही भी लेकर आई रायता वगैरह बनाने के लिए। तो अभी जस्ट मेरे हस्बैंड निकले, बोले कि चलो तुम कपड़े वपड़े चेंज करो, मैं आता हूँ थोड़ी देर में। और देखो सुबह सारा काम निपटा के गई थी, इतने सारे कपड़े वगैरह सब कुछ धोकर गई थी, मशीन लगाई हुई थी मैंने, तो इतने सारे कपड़े हो गए हैं। और उधर सब्ज़ी वाला आया है, आज सिर्फ आलू लेकर आया है। तो चलो मैं जा रही हूँ, एक दो रील्स बना लेती हूँ। और अगर रील्स से अगर आपको देखना है मेरे कंटिन्यू तो फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें। मेरी इंस्टा आईडी है Mrs Bhatia nine four nine four. तो चलो मिलते हैं आपसे, बने रहो मेरे ब्लॉग में।
तो मेरी रील्स वगैरह देखने के लिए प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें। देखो मेरी आईडी यहाँ पे स्क्रीन पे मेंशन हो रही है, तो आप प्लीज़ जाके ज़रूर से फॉलो कर लें और मेरे यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए tata bye bye, take care and love yourself always. और हाँ, don't forget to subscribe. Bye bye.